Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों एक बिगेस्ट अपडेट है आप सभी के नेट के लिए। इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड की तरफ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुकी है। यहां पर वैकेंसीज निकाली गई है IOCL की तरफ से, जो कि न्यू न्यू नोटिफिकेशन से और लेटेस्ट भर्ती है 2023 की, जहां पर ITI, Diploma एंड डिग्रीज के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। यार एफटी बेस पे वैकेंसीज निकाली गई है, फिक्स्ड टर्म एम्प्लॉयड के बेस पे, और सैलरी बहुत ही ज़्यादा मिलने वाली है। सैलरी आपकी 12 लाख सालाना सैलरी होगी, पर मंथ नहीं है भैया, 12 लाख सालाना सीटीसी के माध्यम से आपको ये पैकेज मिलेगी। लेवल वन लेवल टू की जॉब है। लेवल वन में आपको 12 लाख है, लेवल टू में आपकी 16 लाख है। जहां पर ITI प्लस Diploma, ध्यान रखना जो फ्रेशर ITI है वो अप्लाई नहीं कर सकता, ITI plus diploma candidate and degrees candidate apply कर सकते हैं। सो गाइस ये ऑफिशियल वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट में आपको दिखा रहा हूँ, देख सकते हैं ये न्यू नोटिफिकेशन है। Requirement for experience professional fixed term contract basis engagement, ये fix as a fixed term employees FTE बोलते हैं इसे, रिफाइनरी डिवीजन से वैकेंसी से, बट एक्सपीरियंस प्रोफेशनल्स के लिए रिक्रूटमेंट है, यानी कि एक्सपीरियंस मायने रखती है यहाँ पर। तो चलिए डिटेल नोटिफिकेशन वाइज बात करेंगे। बहुत बड़ी रिक्रूटमेंट है, बस देखा जाए सैलरीज के माध्यम से, वैसे भी रिफाइनरी डिवीजन सबसे ज़्यादा सैलरीज देती है। चलिए डिटेल में बात करते हैं। इससे पहले रिक्वेस्टेड होगी चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि इसी तरह लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट आपको बराबर मिलती रहे। कहीं आगे बढ़ने से पहले मैं बता दूं, ये कंटेस्ट चल रही है जिसमें पार्टिसिपेट करके आप यहां पर एप्पल की मैकबुक और आईपैड जीत सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, कैसे जीत सकते हैं चलिए बताता हूं। सो गाइस, जहां से आप एप्पल की मैकबुक और आईपैड जीत सकते हैं वो प्लेटफॉर्म है Next Level. Next Level में बता दूं, अनअकैडमी द्वारा लॉन्च की गई है और इंडिया की ये फर्स्ट जो है गेमिफाइड को, कोडिंग कंपटीशन प्लेटफॉर्म है, यानी कि यहाँ पर कोडिंग की मैच चलते रहता है। जो कोडिंग होता है वहाँ पर इंडिया के टॉप कंटेस्टेंट्स यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हैं और जो भी कैंडिडेट यहाँ पर जीतते हैं उनको एक स्कोर मिलता है, यानी कि रेटिंग मिलती है। उस रेटिंग के जरिए इंडिया के टॉप मोस्ट कंपनी में जॉब्स भी दी जाती है और यहाँ पर हाई स्कोर हाई रेटिंग प्राप्त करने वाले विजेताओं को यहाँ पर प्राइजेस भी मिलती है। So guys next level next level लेकर आया है एक न्यू लीग जो कि 11 मार्च 2023 को स्टार्ट होने वाली है, आ, को होने वाली है, एक लीग है और ये गेमिफाइड प्रोग्राम चलने वाली है 11 मार्च 2023 को। यहाँ पर जितने भी कैंडिडेट पार्टिसिपेट करेंगे सबसे पहले जाकर रजिस्ट्रेशन कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। जितने भी कैंडिडेट हैं रजिस्ट्रेशन कर लो, नहीं तो आप पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं लीग में। यहाँ पर फर्स्ट प्राइजेज रखी गई है, देख सकते हैं पहले 100 प्लेयर्स को यहाँ पे प्राइजेस मिलेगी। फर्स्ट में आपका एप्पल की मैकबुक प्रो है, सेकंड में आपका एप्पल की आईपैड एयर मिलने वाली है, थर्ड में आपको अमेजन किंडल की आपको मिलने वाली है। उसके बाद यहाँ पर अनेक सारी प्राइसेस अमेजन की गिफ्ट कार्ड एंड कूपन्स के लिए आपको यहाँ पर क्वालिफाई प्राइजेस जीत सकते हैं। और सिर्फ यही नहीं गाइज, यहाँ पर हाई रेटिंग प्राप्त करने वाले को गाइज इंडिया के top most company like Infosys, H C L, T C S, C D S या फिर ग्रो कंपनी में आपको परमानेंट जॉब्स पाने का मौका भी मिलेगी। सो गाइज अमेजिंग अपॉर्चुनिटी दे रही है Next Level. 11 मार्च को जल्दी से अपनी स्लॉट्स बुक कर लें, लिंक डिस्क्रिप्शन मौजूद है। सबसे पहले लिंक डिस्क्रिप्शन मौजूद है, उसको ऐप को डाउनलोड करें लिंक पे क्लिक करके। उसके बाद जैसे ही वो ऐप को ओपन कीजिएगा, यहाँ पे देख सकते हैं Next Level League जो 11 मार्च को होने वाली है, बगल में आपको रजिस्टर का बटन दिखाई देगा, इस पर रजिस्ट्रेशन कर लेना है, बिल्कुल फ्री में रजिस्टर हो रहा है। इस पर जैसे ही क्लिक कीजिएगा यहाँ पे रजिस्टर बटन पे आपकी रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो जाएगी। आप यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हैं इस लीग के लिए। सो हरीफ गाइस, लिंक डिस्क्रिप्शन मौजूद है, जल्दी आप इस स्लॉट्स को बुक, बुक कर लें, नहीं तो ये स्लॉट्स फुल भी हो सकती है। और आप सोचे कि मान लीजिए सर मैं गेम हार गया तो मेरा क्या होगा। देखिए गाइस, मैंने पहले बताया आपको कि रेटिंग के अनुसार आपको जॉब्स मिलेगी। तो यहाँ पर रेटिंग को आप यहाँ पे सो गाइस यहाँ पर अपने रेटिंग को रीस्टोर कर सकते हैं। इसके लिए पावर अप्स लॉन्च किया गया है Next Level की तरफ से। अपने फ्रेंड्स तक इस ऐप को रेफर करके आप यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा जो है रिस्टोर कर सकते हैं रेटिंग, और उसके ज़रिए आप जॉब्स भी पा सकते हैं। सो अमेजिंग अपॉर्चुनिटी है, जल्दी से अपनी स्लॉट्स बुक करें। 11 मार्च को फ्री में आपकी स्लॉट्स बुकिंग हो रही है गाइस, कोई भी जाकर मौका मत छोड़ना अगर आप एलिजिबल हैं तो। जल्दी से लिंक डिस्क्रिप्शन मौजूद है, जाओ क्लिक करो। सो गाइज ये है Official Notification, जैसा कि मैंने पहले बताया, ये वैकेंसीज रिलीज की गई एफटीए बेसिस पे, fixed term employees in refinery division. So please जितने भी रिफाइनरी डिवीजन इंडियाज में लगभग लगभग हर जगह से वैकेंसीज आउट की गई है। और इंडियन ऑयल की रिफाइनरी डिवीजन सबसे ज़्यादा पैसा देता है यार। एक पाइपलाइन डिवीजन, एक मार्केटिंग होता है, एक आपका रिफाइनरी होती है। रिफाइनरी जो होता है वो सबसे ज़्यादा पैसा देने वाला डिवीजन है इंडियन ऑयल में। देखो सबसे पहले रिक्रूटमेंट एग्जीक्यूटिव लेवल वन की one fix term engagement basis annual consolidated amount जो आपको मिलने वाली है 12 लाख की होगी, यानी कि लगभग 1 लाख की सैलरी आपको यहाँ पर दी जाएगी। नेक्स्ट वैकेंसी निकाली गई एग्जीक्यूटिव लेवल टू की fix term engagement basis annual consolidated amount of 16 lakh. तो समझ रहे हो गाइस कितनी जल्दी वैकेंसी, कितनी अच्छी खासी रिक्रूटमेंट निकाली गई है, लगभग लगभग 1.5 लाख इसमें सैलरी आपको यहाँ पर मिलती है। चलिए वैकेंसीज में बात करूँ, सबसे पहले लेवल वन में टो, टोटल 96 वैकेंसीज है, नहीं सबसे ज़्यादा वैकेंसी लेवल वन की ही रिलीज़ की गई है। लेवल टू की रिक्रूटमेंट है इसमें टोटल 10, और टोटल देखा जाए तो लगभग लगभग 106 पोस्ट पर यहाँ पर वैकेंसीज आउट की गई है। एग्जीक्यूटिव की रिक्रूटमेंट ये है। वैकेंसीज यहाँ पर कैटेगरीज एंड ब्रांचेज वाइज मैं बताने वाला हूँ। सबसे पहले लेवल वन की डिस्कस करते हैं। बरौनी रिफाइनरी मिलेगी, Gujarat refinery, Haldia refinery, Panipat refinery, Digboi refinery and Paradip refinery. इसमें मैकेनिकल की है, इलेक्ट्रिकल की, सिविल की, इंस्ट्रूमेंटेशन की, यानी कि चार ब्रांच से रिलीज़ की गई है, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, सिविल और इंस्ट्रूमेंटेशन। तो ये चार ब्रांच के जो लोग हैं, वीडियोस को आगे देखिएगा। अगर आप इसमें ब्रांच में नहीं आते हैं तो वीडियोस को लीव कर सकते हैं, क्योंकि आप यही चार ब्रांच एलिजिबल होने वाले हैं। टोटल 96 पोस्ट हो गई है एग्जीक्यूटिव की। जो नेक्स्ट है फोर एग्जीक्यूटिव की रिक्रूटमेंट लेवल टू में, इसमें टोटल अगर देखा जाए तो इसमें 10 है, जो कि बरौनी, पानीपत और डिगबोई जो कि असम में स्थित है, यहाँ पर टोटल 10 पोस्ट पर वैकेंसीज आउट की गई है।
देखो सिलेक्शन प्रोसेस की जो क्वालिफिकेशंस होगी सब फर्स्ट ऑफ ऑल एल वन जो लेवल वन की एग्जीक्यूटिव है, इसमें ग्रेजुएट होनी चाहिए, बी बीटेक कर रखी है रिलेवेंट डिसिप्लिन में, जैसे कि डिसिप्लिन मैकेनिकल इंजीनियरिंग है तो अलग अलग जैसे automobile industry, manufacturing, power production engineering, mining technology, mining या फिर मरीन इंजीनियरिंग, ये भी अप्लाई कर सकते हैं। रोबोटिक्स वे भी एलिजिबल हैं। इलेक्ट्रिकल में कई सारे इलेक्ट्रिशियन की फैमिली, इलेक्ट्रिकल भी फैमिली है, वो अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी एग्जीक्यूटिव लेवल वन की जो रिलीज़ की गई है, इसमें और कई सारी पोस्टें हैं, जैसे कि ग्रेजुएट बी लेवल की है तो बी भी एलिजिबल है। सिविल इंजीनियरिंग आपने कर रखी हो तो अप्लाई कर सकते हैं। Instrument engineering including electronics, telecommunication और आप देख सकते हैं इंस्ट्रूमेंटेशन कम्युनिकेशन सभी एलिजिबल हैं। नेक्स्ट Diploma लेवल की रिक्रूटमेंट है। Diploma में कई सारे कैंडिडेट एलिजिबल होने वाले हैं, चार ब्रांच है, Diploma भी अप्लाई कर सकते हैं, तो घबराना नहीं, Diploma की भी वैकेंसीज है। Diploma की मैं बात करूँ तो यहाँ पर मैकेनिकल की थ्री ईयर की मैकेनिकल इंजीनियरिंग या फिर इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग इलेक्ट्रॉनिक्स से भी कर रखी है, या फिर सिविल में या फिर इंस्ट्रूमेंटेशन में, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो Diploma ग्रेट अपॉर्चुनिटी आप सबके लिए भी यहाँ पर मौका मिला है लेवल वन में पाने का, जॉब्स पाने का। लेवल टू की में बी बीटेक होनी चाहिए मैकेनिकल इंजीनियरिंग में आप अप्लाई कर सकते हैं। दोबारा यहाँ पर Diploma वालों को भी मौका मिला है लेवल टू में, यहाँ पर भी मैकेनिकल इंजीनियरिंग से अप्लाई कर सकते हैं। सो गाइस अब जिक्र होता है आईटीआई स्टूडेंट्स का, तो ध्यान से देखना आईटीआई स्टूडेंट देखो कैंडिडेट यहाँ पर देख सकते हैं प्रोसेसिंग से जो कि आर देना भूल गए हैं। Diploma under recognise lateral entry scheme, जो लेटरल एंट्री से Diploma करते हैं, जैसे क्लास ट्वेल्थ हो गया वो भी करते हैं, या फिर आईटीआई के स्टूडेंट करते हैं। आपको पता है जो टू ईयर की आईटीआई कोर्सेस होती है उसके बाद Diploma करते हैं टू ईयर का, टू ईयर का आईटीआई करोगे तो टू ईयर का Diploma होगा उसके बाद की। तो लेटरल एंट्री से जो भी कैंडिडेट Diploma किए हैं उसकी ऑलरेडी प्रिस्क्रिप्टेड जो परसेंटेज ऑफ मार्क्स है वो फोर सेमेस्टर तक गिना जाएगा इन द Diploma कोर्सेज, तो ये भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। फाइनली गाइस यहाँ पे टोटली मेंशन है कि आईटीआई के स्टूडेंट बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं ITI plus lateral entry. So मौका मत जाने देना, ये बहुत अच्छी खासी रिक्रूटमेंट है और बहुत ही ज़्यादा सैलरी आपको यहाँ पर मिल रही है। सो गाइस अच्छी रिक्रूटमेंट है आईटीआई, Diploma और डिग्री तीनों के लिए। वैकेंसीज का फ़ायदा उठाएं जो भी एफटीए बेस पर, लेकिन यहाँ पर एक्सपीरियंस मायने होनी चाहिए क्योंकि सैलरी तो भी मिल रही है भैया, वर्क ऑफ प्रोफेशनल्स एक्सपीरियंस की ज़रूरत है। और यहाँ पर कितने साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए वो देख लेना, बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस है। बी बीटेक वालों के लिए पाँच साल की, Diploma रिलेवेंट दस साल की, और ग्रेजुएट जो लेवल टू की इसमें दस साल की, Diploma रिलेवेंट डिसिप्लिन इसमें फिफ्टीन ईयर की। और काफ़ी बड़ी बड़ी वैकेंसीज तो सैलरी है बट एक्सपीरियंस भी है यार, यही मत खा जाओगे आप। और यहाँ पे इंगेजमेंट और कॉन्ट्रैक्ट के रिक्रूटमेंट के बारे में बात की गई है। कॉन्ट्रैक्ट है बट ये कभी भी आपको नहीं भगाएगी, याद रखना, ये लाइफ में कभी आपको मैं नहीं भगाने वाली, क्योंकि मैक्सिमम थ्री ईयर का है बट एफ टी बेस पे है, ये दोबारा से थ्री थ्री ईयर करके एक्सटेंड होती रहती है इंडियन ऑयल में, याद रखना इंडियन ऑयल की बहुत बड़ी खासियत यही है।
एज की आप देखो तो 18 से 35 साल है लेवल टू की, लेवल वन की, लेवल टू की 18 से 45 साल है। बाकी बात एज रिलैक्सेशन मिलेगी आपको। अब जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं जल्दी से जाओ अप्लाई करने के लिए, काफ़ी कम कैंडिडेट हुए होंगे एलिजिबल, बट जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं जल्दी से अप्लाई कर लो, क्योंकि आपकी जो लास्ट डेट यहाँ पर रहने वाली है, last date submission online form 22 मार्च 2023 को, और ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है वो आपको डॉक्यूमेंट्स के थ्रू भेजनी पड़ेगी इस एड्रेस पे, जो कि 6 अप्रैल तक डेट है। उसके बाद टेंटेटिव जो पब्लिकेशन लिस्ट है शॉर्ट लिस्टेड करके एक वीक पहले मई में पब्लिश की जाएगी लास्ट इंटरव्यू, क्योंकि इंटरव्यू के माध्यम से सिलेक्शन होगी तो 4 वीक में आपकी मई में हो जाएगी। नो एग्जाम से इंटरव्यू के माध्यम से सिलेक्शन से जल्दी से पार्टिसिपेट करें, आप एलिजिबल हैं तो कुछ डाउट है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।